दोस्तों, सभी के जीवन में कभी ना कभी एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जब उन्हें इमरजेंसी में पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ जाती है। ऐसे में वो बंदा या तो बैंक से लोन लेने की सोचेगा या तो अपने फ्रेंड या रिश्तेदारी के सामने हाथ फैलाएगा। ऐसे में दोस्तों, बैंक से लोन तो मिल जाती है, लेकिन इतनी आसानी से नहीं मिलती। बार बार बैंकों के चक्कर काटने पड़ते हैं और जब तक लोन मिले तब तक तो इमरजेंसी ही खत्म हो जाती है। और बात रही फ्रेंड या रिश्तेदारों की, तो ज़्यादातर फ्रेंड या रिश्तेदारों सिर्फ अच्छे समय के लिए ही काम आते हैं, खराब समय में कोई साथ नहीं देता है। फ्रेंड या रिश्तेदारों के सामने हाथ फैलाने से कभी-कभी तो बेइज्जती का सामना भी करना पड़ सकता है। फिर भी अगर कोई सैलरीड पर्सन है, यानी कि कहीं पर जॉब करते हैं, तो, तो फिर कहीं ना कहीं से पैसों का जुगाड़ हो जाता है और उसे बैंक से भी थोड़ा जल्दी लोन मिल जाता है। अगर कोई सेल्फ एम्प्लॉय या स्टूडेंट है तो, तो उसे बहुत ही बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, ऐसी परिस्थिति में काम आते हैं पर्सनल लोन एप्लीकेशन, जहां से आपको इमरजेंसी में लोन मिल जाती है। लेकिन दोस्तों, उसमें भी एक परेशानी है कि आजकल मार्केट में बहुत सारी पर्सनल लोन एप्लीकेशन मौजूद है और इनमें से बहुत सारी लोन एप्लीकेशन फ्रॉड है। ऐसे में ये पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि कौन सी एप्लीकेशन सही है और कौन सी गलत। तो दोस्तों, ऐसी परिस्थिति में घबराने की जरूरत नहीं है। आज मैं ऐसी top five personal loan application के बारे में बताऊंगा जहां से आप हंड्रेड परसेंट सिक्योर फाइव हजार रुपये से लेकर बीस लाख रुपए तक की लोन ले सकोगे। आज मैं जो ये टॉप फाइव एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ वो सारी की सारी application RBI register NBFC approve है, जिससे आप इन ऐप पर भरोसा कर सकते हो। इस एप्लीकेशन में फ्रॉड नहीं होगा। और इन पांचों एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको सैलरी स्लिप की जरूरत नहीं पड़ेगी। कोई एप्लीकेशन में सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे ही लोन मिल जाएगी और कोई एप्लीकेशन में हो सकता है आपको बैंक स्टेटमेंट देने की जरूरत पड़े, लेकिन सैलरी स्लिप की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय या स्टूडेंट हो फिर भी आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकोगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर मैं एक बात बता दूं कि आप चाहे कितनी भी अच्छी लोन एप्लीकेशन से लोन लो, लेकिन उसका टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सको तो ही किसी एप्लीकेशन से लोन लेना। अगर आप टाइम टू टाइम रिपेमेंट नहीं कर पाओगे तो आपको बहुत बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकेगा। तो लोन लेने से पहले अपनी सूझबूझ से ही लोन के लिए अप्लाई करना। तो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर फाइव पर जो एप्लीकेशन आती है उसका नाम है ट्रू बैलेंस, जिसकी 4.3 की रेटिंग है और 10 मिलियन प्लस डाउनलोड ऑलरेडी हो चुके हैं इसके। दोस्तों, TrueBalance 100% safe and secure है। यहाँ से आप पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक के लोन ले सकते हो और जिसमें 62 डे से 116 डे का टेन्योर मिलता है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को नंबर फाइव पर इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर इंटरेस्ट बाकी सब एप्लीकेशन के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा रहता है, इसलिए इसे नंबर फाइव पर रखा है। दोस्तों, यहाँ पर जो लोन मिलेगी उसका एग्जाम्पल पे यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आप यहाँ से दस हज़ार रुपये का लोन नब्बे दिन के लिए लेते हो तो उस पर फाइव परसेंट पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट लगाया जाता है और तीन परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी जो कि तीन सौ रुपया होती है और अठारह परसेंट जी एस टी लगाया जाएगा जो कि फिफ्टी फोर रुपीज़ होती है।
यानी कि प्रोसेसिंग फीस और जीएसटी मिला के तीन सौ चौपन रुपया होगा। पंद्रह सौ रुपया आपका नब्बे दिन में इंटरेस्ट बनेगा, तीन हजार आठ सौ तैंतीस रुपया का ईएमआई बनेगा और दस हजार के लोन यहाँ पर आप लेते हो तो नब्बे दिन के अंदर ग्यारह हजार आठ सौ चौपन रुपया आपको टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा। दोस्तों ट्रू बैलेंस से आप लोन के अलावा इंश्योरेंस भी ले सकते हो, ई कॉमर्स का ऑप्शन भी मिल जाता है जहाँ से आप ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हो, ट्रेन बुकिंग भी कर सकते हो और प्रीपेड एंड पोस्टपेड पेमेंट भी कर सकते हो, यानी कि रिचार्ज भी कर सकते हो। तो एक तरीके से देखा जाए तो एक वॉलेट की तरह भी काम करता है। दोस्तों यहाँ पर आपको दो तरह की लोन देखने को मिलेगी। पहली है कैश लोन, जो आप अप टू पचास हजार रुपया तक ले सकते हो। लेकिन दोस्तों कैश लोन लेने के लिए आपको बैंक स्टेटमेंट या इनकम प्रूफ देने की जरूरत पड़ेगी। और यहाँ पर दूसरा लोन है लेवल अप लोन, जिसमें आप एक हजार रुपये से लेकर पंद्रह हजार रुपये तक की लोन ले सकते हो, जिसमें आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ पैन कार्ड नंबर देके आप यहाँ से लोन ले सकते हो। दोस्तों शुरू शुरू में यहाँ पर आपको बहुत ही कम अमाउंट की लोन मिलेगी, उसके बाद आप उसका रेगुलर रीपेमेंट करते रहोगे तो आपकी लिमिट इंक्रीज भी होती रहेगी। अब दोस्तों यहाँ से लोन लेने के लिए आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर से और ईमेल आईडी से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी है। तो आपके सामने होम पेज आ जाएगा, जहां पर आपको ये दो ऑप्शन मिल जाएंगे कि आप कौन से लोन लेना चाहते हो। अगर आप सैलरीड पर्सन हो और आप बड़े अमाउंट के लोन लेना चाहते हो तो आप यहाँ से कैश लोन ले सकते हो, अन्यथा यहाँ पर आप लेवल अप लोन भी ले सकते हो। लेवल अप लोन लेने में आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की जरूरत पड़ेगी। अगर आप कैश लोन लोगे तो आपको सैलरी स्लिप की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों इसके ऊपर मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप यहाँ से लोन लेना चाहते हो तो आप वो वीडियो देखकर यहाँ से लोन ले सकते हो। अब दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर फोर पे जो एप्लीकेशन आती है उसका नाम है Money View लोन, जो प्ले स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.5 की रेटिंग है और 10 मिलियन प्लस डाउनलोड ऑलरेडी हो चुके हैं। दोस्तों आपको बड़ी लोन अमाउंट की जरूरत है तो आप Money View ऐप में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर आप दस हजार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक के लोन ले सकते हो। यहाँ से जो लोन लोगे उस पर सोलह परसेंट से उनचालीस परसेंट तक का इंटरेस्ट लगाया जाता है, जो कि आपके प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करता है। और यहाँ पर दोस्तों सबसे अच्छी बात है कि तीन महीने से लेकर पांच ईयर का टेन्यू टाइम मिलता है, जो कि लंबे समय के लिए यहाँ से आप लोन ले सकते हो। उसके अलावा दोस्तों कुछ ही समय पहले Money View ने एक कार्ड लॉन्च किया है, आप वो कार्ड भी ले सकते हो। उस कार्ड में आपको एक क्रेडिट लाइन मिलेगी, उस लिमिट का आप इस कार्ड की मदद से जीरो परसेंट इंटरेस्ट पर कहीं पे भी शॉपिंग कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों जो लोन मिलेगी उसे एक एग्जांपल के तौर पे समझे तो अगर यहाँ से आप पचास हजार रुपये का लोन चौबीस परसेंट इंटरेस्ट पर बारह महीनों के लिए लेते हो तो सत्रह सौ पचास रुपया यहाँ पर आपको प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी, तीन सौ पंद्रह रुपया जीएसटी लगाया जाता है, चार हजार सात सौ अट्ठाईस रुपये का ईएमआई बनेगा। पचास हजार के लोन में से forty seven thousand nine hundred thirty five rupees आपके बैंक अकाउंट में आएंगे, छह हजार सात सौ छत्तीस रुपया आपको टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा बारह मंथ में और fifty six thousand seven hundred thirty six रुपया आपको टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पर Money View से लोन अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले Money View एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। उसके बाद दोस्तों आपकी बेसिक डिटेल देनी है और दो मिनट में आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी और आपकी एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों आपको लोन अमाउंट और टेन्यू सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको केवाईसी करनी है। केवाईसी में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। डॉक्यूमेंट में आपको Aadhaar card, PAN card, selfie और तीन महीने का बैंक स्टेटमेंट की जरूरत पड़ेगी। और जैसे ही आप अपनी केवाईसी कंप्लीट करवा लेते हो तो विद इन पांच वर्ष के अंदर आपके लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में आपको मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर लोन मिलने का चांस बहुत ज्यादा है क्योंकि ये पूरे इंडिया में पांच हजार लोकेशन पर लोन प्रोवाइड करती है, इसलिए यहाँ पर लोन मिलने का चांस बहुत ज्यादा है।
दोस्तों, इसके ऊपर भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है। अगर आप Money View से लोन लेना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके वो पूरा वीडियो देख के Money View से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों, हमारे लिस्ट में जो नंबर थ्री पर एप्लीकेशन आती है उसका नाम है ब्रांच पर्सनल लोन, जिसकी 4.5 की रेटिंग है और उसके भी ऑलरेडी 10 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आपको पचास हजार रुपये तक के लोन की जरूरत है तो आप ब्रांच एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। यहाँ से आप सात सौ पचास रुपया से लेकर पचास हजार रुपये तक के लोन ले सकते हो। यहाँ से जो लोन लोगे उस पर टू परसेंट से थर्टी परसेंट तक का इंटरेस्ट लगाया जाएगा, जो कि आपके प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करेगा। और दोस्तों, यहाँ पर सिक्सटी टू डे से सिक्स मंथ का टेन्योर मिल जाता है। अब दोस्तों, यहाँ पर जो लोन मिलेगी उसे एक एग्जाम्पल के तौर पर समझे तो यहाँ पर अगर आप नौ हजार रुपया का लोन चौबीस परसेंट इंटरेस्ट पर दो महीने के लिए लेते हो तो जिसमें प्रोसेसिंग फीस एक सौ अस्सी रुपया लगेगी। दो महीने में तीन सौ साठ रुपया इंटरेस्ट लगाया जाएगा, चार हजार छह सौ अस्सी रुपया का ई एम आई बनेगा। और यहाँ से आप नौ हजार रुपया का लोन लेते हो तो दो महीने में यहाँ पर आपको नौ हजार तीन सौ साठ रुपया टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बहुत कम इंटरेस्ट में लोन मिल जाती है और यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे लोन देखने को मिल जाती है। अगर आप आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पे लोन लेते हो तो यहाँ से आप पचास हजार रुपये के लोन ले सकते हो। और अगर आप एक सैलरी पर्सन हो तो आप अपनी सैलरी स्लिप अपलोड करके दो लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। और एक RBI registered NBFC company है और हंड्रेड परसेंट सिक्योर है। दोस्तों, ब्रांच एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने के लिए आपको इसकी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और इसमें रजिस्ट्रेशन करना है और अपनी बेसिक डिटेल देनी है। तो आपकी एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों अपनी बैंक डिटेल देके उस लोन अमाउंट को आप मात्र तीन मिनट में अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। दोस्तों, अगर आप एक सैलरी पर्सन नहीं हो तो शुरू शुरू में यहाँ पर आपको छोटा लोन अमाउंट मिलेगा। उसके बाद उस अमाउंट का आप यूज करके टाइम पे रिपेमेंट करोगे तो आपका अमाउंट इंक्रीज होता रहेगा। और दोस्तों, ये एक RBI registered NBFC कंपनी है, इसलिए इस ऐप पर भरोसा कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ पर मैं आज जितनी भी लोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा वो सारी के सारी RBI Ragister NBFC है, यानी कि आरबीआई अप्रूव कंपनी है, तो आप उस पर भरोसा कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप ब्रांच से लोन अप्लाई करना चाहते हो तो उसके ऊपर भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां पर जाके वो वीडियो देखकर यहाँ पर आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों, हमारे लिस्ट में नंबर टू पे जो एप्लीकेशन आती है उसका नाम है Kreditbee, जिसकी रेटिंग की बात करें तो 4.4 की रेटिंग है और इसके भी ऑलरेडी 10 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। दोस्तों, Kreditbee से आप एक हजार रुपये से लेकर दो लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो, जिसमें जीरो परसेंट से twenty nine point ninety five percent तक का इंटरेस्ट लगाया जाएगा, जो आपकी प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करेगा। और यहाँ पर सिक्सटी टू डे से पंद्रह महीने का टेन्योर टाइम मिलेगा। दोस्तों, आप एक सैलरी पर्सन नहीं हो और आपका सिबिल स्कोर बहुत ही खराब है या सिबिल स्कोर अभी बना ही नहीं है, आप एक स्टूडेंट हो, फिर भी आप यहाँ से लोन ले सकते हो। हो सकता है यहाँ पर शुरू शुरू में आपको बहुत ही कम अमाउंट का लोन मिले, उसका आप रेगुलर रिपेमेंट करते रहोगे तो आपकी लोन अमाउंट इंक्रीज भी होगी और आपका सिबिल स्कोर भी इंक्रीज होगा। यहाँ पर आपको दोस्तों टोटल चार प्रकार के लोन देखने को मिलती है, जिसमें पहला है फ्लेक्सी पर्सनल लोन, जिसमें आप सिर्फ आधार कार्ड और एड्रेस प्रूफ देके एक हजार रुपये से लेकर दस हजार रुपये तक की लोन ले सकते हो। और दोस्तों, जिसमें आपको सिक्सटी टू डे से सिक्स महीने का टेन्योर मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप एक स्टूडेंट भी हो तो आप ये लोन यहाँ से ले सकते हो। उसके बाद दूसरा लोन है प्रीमियम लोन फॉर सैलरीड, जिसमें आप दो लाख रुपए के लोन पंद्रह महीनों के लिए ले सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट में आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और सैलरी प्रूफ देना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों है salary loan for self employ, जिसमें भी आप दो लाख रुपए के लोन सिर्फ पान कार्ड और एड्रेस प्रूफ पर ले सकते हो। लेकिन दोस्तों ये लोन तभी अनलॉक होगा जब आप फ्लेक्सी लोन लेके उसका रीपेमेंट रेगुलर कर दोगे। उसके बाद दोस्तों तीसरा लोन है ऑनलाइन शॉपिंग लोन, जहां पर आपको ई वाउचर मिलता है। उसके जरिए आप अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा जैसी बड़ी बड़ी ई कॉमर्स कंपनी से ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। और उसके बाद दोस्तों क्रेडिट बी ने अभी अभी एक कार्ड लॉन्च किया है, उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो, जिसमें आपको दस हजार रुपये की लिमिट मिलती है। और इस कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए सिर्फ आपको पैन कार्ड और एड्रेस प्रूफ देने की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों क्रेडिट बी से लोन अप्लाई करने के लिए आपको इसकी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर से उस पर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करनी है और पैन कार्ड के आधार पर अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी होगी। उसके बाद आपकी एलिजिबिलिटी के आधार पर आपको एक लोन अमाउंट मिल जाएगी और उसके बाद लोन अमाउंट मिल जाने के बाद आपको केवाईसी करना होगा। दोस्तों केवाईसी में आपको यहाँ पर वीडियो केवाईसी करना होगा, जिसमें आपको क्रेडिट बी के एम्प्लॉय के साथ वीडियो केवाईसी में बात करनी होगी। वो आपको कुछ बेसिक क्वेश्चन पूछेंगे, उसके बाद आपको उसे अपना पैन कार्ड दिखाना होगा और आपकी केवाईसी अप्रूव हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी लिमिट मिली होगी उसे आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। यहाँ पर दोस्तों लोन अप्रूव हो जाने के बाद मात्र पंद्रह मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट में आपकी लोन अमाउंट मिल जाती है। दोस्तों क्रेडिट बी के ऊपर भी मैंने एक ऑलरेडी एक डिटेल में वीडियो बना के रखा है और क्रेडिट बी कार्ड के ऊपर भी मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाया है। यहाँ से कार्ड या लोन के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में दोनों वीडियो की लिंक मिल जाएगी। वहां पर क्लिक करके उस वीडियो को देखकर यहाँ पर आप लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हो और कार्ड के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर वन पर जो एप्लीकेशन आती है उसका नाम है नावी, जिसकी 4.0 की रेटिंग है और इसके भी ऑलरेडी 10 मिलियन प्लस डाउनलोड हो चुके हैं। दोस्तों अगर आप बहुत ही बड़ी लोन अमाउंट लेने की सोच रहे हो तो आप नावी एप्लीकेशन से ले सकते हो। नावी एप्लीकेशन से आप दस हजार रुपये से लेकर बीस लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो, जिसमें 9.99% से सत्तीस परसेंट का इंटरेस्ट लगाया जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों थ्री महीने से 72 महीने तक का टेन्योर मिल जाता है। प्रोसेसिंग फीस यहाँ पर 2.5% से 6% तक लगाई जाती है, जो कि आपकी प्रोफाइल रिस्क पर डिपेंड करती है। दोस्तों नावी से आप जो भी लोन लोगे उसे एक एग्जाम्पल के तौर पर समझे तो दोस्तों यहाँ से आप पचास हजार रुपये के लोन बारह महीनों के टेन्योर पर बाईस परसेंट इंटरेस्ट पर लेते हो तो चार हजार छह सौ अस्सी रुपया आपका ई एम आई बनेगा। चौदह सौ पचहत्तर रुपया यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस प्लस जीएसटी लगेगा। फिफ्टी थाउजेंड के लोन में से forty eight thousand five hundred twenty five rupees आपके बैंक अकाउंट में आएंगे और आपको fifty six thousand one hundred sixty रुपया टोटल रिपेमेंट करना पड़ेगा। तो दोस्तों पचास हजार के लोन पर बारह महीनों में यहाँ पर आपको टोटल सात हजार छह सौ पैंतीस रुपया ज्यादा चुकाना रहेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर इसका एग्जाम्पल भी देख सकते हो। दोस्तों नावी से आप पर्सनल लोन के अलावा होम लोन भी ले सकते हो, होम लोन फ्यूचर का ऑप्शन भी मिल जाता है और हेल्थ इंश्योरेंस भी ले सकते हो। लेकिन दोस्तों नावी अभी कुछ सिलेक्टेड सिटी में लोन प्रोवाइड करती है, जो कि यहाँ पर कुछ सिटी बताया हुआ है, जो है मुंबई, बेंगलोर, दिल्ली, हैदराबाद और चेन्नई। लेकिन हो सकता है दोस्तों आपके सिटी में भी ये लोन अवेलेबल हो, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर आपको अप्लाई करके देखना होगा। दोस्तों आपके सिटी में अगर ये लोन एप्लीकेशन अवेलेबल होगी तो यहाँ से आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से 20 लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। यहाँ से दोस्तों लोन लेने के लिए आपको सिर्फ फोर स्टेप कंप्लीट करने होंगे, जिसमें फर्स्ट स्टेप में आपको लोन डिटेल देनी होगी, जिसमें आपकी बेसिक डिटेल पूछी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको केवाईसी करना है। उसके बाद बैंक डिटेल आपकी देनी है, जिस बैंक अकाउंट में आप लोन लेना चाहते हो, और उसके बाद वो लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में भेजी जाती है। तो दोस्तों ऐसे इजी तरीके से आप नावी से लोन ले सकते हो।
लेकिन दोस्तों यहाँ पर लोन लेने के लिए आपका क्रेडिट स्कोर थोड़ा अच्छा होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल होंगे और आपकी सिटी में ये लोन एप्लीकेशन सर्विसेबल होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर बड़ी लोन अमाउंट ले सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी ये टॉप फाइव एप्लीकेशन जहाँ से आप विदाउट सैलरी स्लिप छोटी अमाउंट से बड़ी अमाउंट तक की लोन ले सकते हो। दोस्तों ये सारी एप्लीकेशन RBI Ragister NBFC है जिसे आप उस पर पूरा ट्रस्ट कर सकते हो। और इन सारे एप्लीकेशन पर डिटेल में वीडियो आप देखना चाहते हो तो इन सारे वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ऊपर आई बटन पर भी मिल जाएगी। आप वहां पर जाके इसके बारे में डिटेल में वीडियो देख कर लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।